115 लिटर गंगा जल लेकर भोले ने की अपनी पैदल कावड यात्रा की शुरुवात इलाके को लोगों ने लगाए जैकारे भगवान भोले के अनन भगतों में एक आकास त्यागी द्वारा 115 लीटर गंगा जल लेकर हरी द्वार से शुरू की गई इस पैदल यात्रा को देखने के लिए जिगे जिगे लोगों की भारी भीड एकत्रित हो रही है लोग भगवान भोले के जैकारे लगा रहे हैं और इस कामण यात्रा को देखने के लिए हजारों की संख्या में लोग सड़क पराते हैं आपको बता दें कि आकास्त्यागी दिल्ली के बुराडी के रहने वाले हैं और वह हरी द्वार से जगत कल्याड के लिए 115 लीटर गंगा जल की कामण यात्रा उठा कर पैदल यात्रा कर रहे हैं यह यात्रा जब मुझफर नगर पहुँची तो लोगों ने इस यात्रा का भब श्वागत किया 115 लीटर गंगा जल लेकर 52 दिनों की यात्रा करने वाले आकास्त्यागी ने बताया कि उन्होंने जगत कल्याड के लिए इस कामण यात्रा को उठाई है और वह अपने गाउं में पहुँचने के बाद भगवान संकर का जलाविशेख इस से करेंगे बतातें कि हरिद्वार से दिल्ली के गाउं बुराडी में पहुँचने के लिए उन्हें करीब 52 दिन का समय लगेगा और वह दिन रात इस यात्रा के जरिये अपने गाउं बुराडी पहुचेंगे जहां वह भगवान भोले का जलाविशेख करेंगे और जगत कल्याड की कामना करेंगे इसके लिए आकास्त्यागी सुबे से लेकर साम तक इस यात्रा को लेकर सड़कों पर पैदल चलते हैं उन्हें ना तो धोप लगती है और ना ही उनके पेरों में छाले पड़ते हैं वैसे तो कामडियों की भेड सावन के पोर्व ही हरी द्वार इस्थित हर की पौड़ी में दिखाई देती है लेकिन यह कामड यात्रा 27 मई यानि भीशड गर्मी के वक्त उठाई गई है जब आकास्त्यागी हर की पौड़ी इस्थित पबित्र गंगा जल को लेकर अपने गाउं की और प्रस्थान किये हैं इसे देखने के लिए इलाके के तमाम लोग जगे जगे इनका भविश्वागत कर रहे हैं और इनके खाने पीने आदगी क्या बेवस्ता है आईए आपको सुनाते हैं और क्या वज़ा है कि आकास्त्यागी 115 लीटर गंगा जल की यह कामड दियात्रा लेकर अपने गाउं जा रहे हैं और इसका क्यों किया रहेंगे जलाविश्यक और इससे किस तरीके से होगा जगत का कल्यांड आईए सुनाते हैं भगवान भोले के अननभाक्त आकास्त्यागी को काउं पुराडी दिल्ली दिल्ली पुराडी काउं पुराडी लेकर लेकर जाते हैं अब जवत कल्यान के लिए उठाई है यही कहना चाते हैं अब बहुत साथ दिया है हर तरीके से साथ दिया सभी ने बहुत अच्छी सुन्दर